हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Pabbly Hindi पे। तो आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है connect Google Drive with Slack and automatically share files to your team members. तो यहाँ हम चाहते हैं दोस्तों कि हम Google Drive और Slack इन दोनों को कुछ इस तरीके से कनेक्ट करें कि जब भी हम अपने Google Drive के किसी स्पेसिफिक फोल्डर पे एक नई फाइल अपलोड करें तो ऑटोमेटिकली उस फाइल की लिंक हमारे Slack पे मौजूद चैनल पे as a channel message share हो जाए, ताकि हमारे टीम मेंबर्स भी उस फाइल को एक्सेस कर सकें। तो ऐसा करने के लिए हमें क्या करना होगा दोस्तों? ऐसा करने के लिए हमें एक Automation सेटअप करना होगा। लेकिन उसके पहले हम देखते हैं कि ये दोनों एप्लीकेशंस क्या है। तो पहली एप्लीकेशन हमारे पास Google Drive, जो कि गूगल की बहुत ही पॉपुलर क्लाउड स्टोरेज एप्लीकेशन है, और जो दूसरी एप्लीकेशन है वो है Slack, जो एक मैसेजिंग एप्लीकेशन है जो कि बिजनेसेस यूजुअली यूज करती है आपस में कनेक्ट करने के लिए और इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए। तो यहाँ पे इस Automation को जो हम सेटअप देखना चाह रहे हैं, इसके थ्रू जब भी हम अपने Google Drive पे एक नई फाइल अपलोड करेंगे तो ऑटोमेटिकली हमारी नई अपलोड की गई फाइल की एक लिंक हमारे Slack पे as a channel message share हो जाएगा। लेकिन इस Automation को सेटअप करने में एक छोटी सी प्रॉब्लम है, वो ये कि Google Drive और Slack इन दोनों का आपस में कोई डायरेक्ट लिंक, कोई नेटिव इंटीग्रेशन नहीं है, कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है जिससे हम कुछ इस तरीके का Automation सेटअप कर सके और Google Drive और Slack को कुछ इस तरीके से कनेक्ट कर सके। तो अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आज हम जिस सॉफ्टवेयर का यूज करेंगे उसका नाम है Pabbly Connect. Pabbly Connect basically एक Automation एंड इंटीग्रेशन सॉफ्टवेयर है जिसकी हेल्प से हम Google Drive और Slack इन दोनों को कुछ इस तरीके से कनेक्ट करेंगे, इन दोनों के बीच में एक इंटीग्रेशन सेटअप करेंगे ताकि हम ये पूरा Automation सेटअप कर सकें। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो में सिखाए जाने वाले Automation की सबसे खास बात यह है कि इस Automation को करने के लिए आपको किसी भी तरीके की कोडिंग या प्रोग्रामिंग नॉलेज का आना जरूरी नहीं है। एक नॉन टेक्निकल यूजर भी इस पूरे Automation को बहुत ही इजीली सेटअप कर सकता है। तो इस वीडियो में मैं Google Drive से फाइल शेयर कर रहा हूँ Slack में, लेकिन आप चाहे तो Google Drive की जगह पे माइक्रोसॉफ्ट की OneDrive या फिर किसी अदर क्लाउड स्टोरेज एप्लीकेशन का भी यूज कर सकते हैं। तो चलिए मैं दिखाता हूँ Google Drive और Slack इन दोनों के बीच में जो हमने Automation सेटअप किया है, इस Automation का एक रियल टाइम एग्जांपल मेरी अपनी स्क्रीन पे।
तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, ये है मेरी Google Drive और यहाँ पे मैंने एक फोल्डर क्रिएट कर रखा है जिसका नाम है फाइल्स फॉर Slack। तो जब भी मैं अपनी Google Drive में इस फोल्डर में, जिसका नाम है फाइल्स फॉर Slack, इस स्पेसिफिक फोल्डर में कोई नई फाइल अपलोड करता हूँ तो ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम में वो सेम फाइल शेयर हो जाती है मेरे Slack के चैनल पे। तो चलिए इसे एक बार हम टेस्ट करके देखते हैं। मैं आता हूँ अपनी Google Drive पे और इस फोल्डर में अपलोड करता हूँ एक फाइल। तो यहाँ पे मेरे पास एक फाइल है जिसका नाम है आकाश फिजिक्स असाइनमेंट। मैं इसे आपको ओपन करके दिखाता हूँ। तो कुछ इस तरीके की है ये फाइल एंड then इस फाइल को मैं अपलोड करता हूँ अपनी Google Drive पे।
ओके, सो तो अभी अभी मैंने अपने Google Drive पे ये जो मेरा फोल्डर है फाइल्स फॉर Slack, यहाँ पे एक फाइल अपलोड की है जिसका नाम है आकाश फिजिक्स असाइनमेंट। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं अपने स्लैक अकाउंट की तरफ और वहाँ चल के देखते हैं कि क्या सच में हमारे इस सेम फाइल के Google Drive, हमारे Google Drive पे ये फाइल अपलोड करते ही क्या ये सेम फाइल हमारे स्लैक अकाउंट पे, हमारे जो स्लैक अकाउंट पे जो चैनल है उस चैनल पे as a channel message send होती है या नहीं। तो हम ओपन करते हैं अपने स्लैक का चैनल और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि हमारे Google Drive पे एक न्यू फाइल एक स्पेसिफिक फोल्डर में जिसका नाम था फाइल्स फॉर Slack, इस फोल्डर में अपलोड करते ही उस फाइल की एक लिंक हमारे स्लैक चैनल पे एज अ मैसेज शेयर हो चुकी है। एंड हम इस लिंक को ओपन करके देखेंगे तो हम पाएंगे कि ये वो सेम फाइल है दोस्तों जो हमने अपने Google Drive पे अपलोड की थी। तो आप सोच रहे होंगे ये मैंने कैसे किया, कैसे मैंने अपने Google Drive के किसी स्पेसिफिक फोल्डर पे एक फाइल अपलोड की और ऑटोमेटिकली उस सेम फाइल का जो एक लिंक है वो मेरे स्लैक चैनल पे as a channel message share हो गया मेरे स्लैक पे जो टीम मेंबर्स हैं उन सभी के साथ। तो मैं आपको बता दूं, ये जो पूरा प्रोसेस है, ये जो पूरा Automation अभी हमने अभी अभी देखा है, इसे मैंने सेटअप किया है तीन सिंपल स्टेप्स में, जिसमें हमारा फर्स्ट स्टेप है connect Pabbly Connect to Google Drive. तो सबसे पहले हम आएंगे Pabbly Connect में एंड Pabbly Connect में आके हम अपना Google Drive account Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करेंगे। उसके बाद हमारी सेकेंड स्टेप जो है collect the data from Google Drive in Pabbly Connect. तो हमारी सेकंड स्टेप के लिए हम जाएंगे अपने Google Drive पे और वहाँ पे क्रिएट करेंगे एक फोल्डर, जिस फोल्डर में ऐड हो रही फाइल्स को हम अपने स्लैक के चैनल पे as a message team members के साथ शेयर करना चाहते हैं। एंड then उस फोल्डर में एक टेस्ट फाइल, एक डेमो फाइल अपलोड करेंगे ताकि उस नई ऐड हो रही फाइल का जो डेटा है उसे हम Pabbly Connect में कलेक्ट कर सकें। फिर आती है हमारी थर्ड और फाइनल स्टेप जो है send the same data to Slack to share file as channel message. तो जो डेटा हमने Pabbly Connect में कलेक्ट किया है उस सेम डेटा को अब हम सेंड करेंगे स्लैक को, ताकि हम अपने Google Drive पे अपलोड हो रही फाइल्स को स्लैक पे अपने टीम मेंबर्स के साथ शेयर कर सके। तो शुरू करते हैं इस Automation को सेटअप करने की हमारी फर्स्ट स्टेप और चलते हैं Pabbly Connect पे। तो सबसे पहले हम आएंगे अपने ब्राउजर में और यहाँ सर्च करेंगे P A B B L Y Pabbly dot com. Pabbly dot com पे जाते ही ये खुल चुकी है हमारे पास Pabbly की वेबसाइट। यहाँ हम जाएंगे प्रोडक्ट्स पे और क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करते ही ये खुल चुका है हमारे पास Pabbly Connect का लैंडिंग पेज। अब हमें यहाँ दो ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, एक है साइन इन, दूसरा है साइन अप फ्री। अब क्योंकि मेरा Pabbly Connect पे ऑलरेडी अकाउंट है तो मैं क्लिक करता हूँ साइन इन पे। आप साइन अप फ्री पे क्लिक करके दो मिनट में अपना Pabbly Connect पे फ्री अकाउंट बना सकते हैं। इसके बाद हम नीचे आएंगे और क्लिक करेंगे कनेक्ट के नीचे एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही ये खुल चुका है हमारे पास Pabbly Connect का डैशबोर्ड। यहाँ हम क्लिक करेंगे क्रिएट वर्कफ्लो पे और देंगे इस वर्कफ्लो को एक नाम। तो एग्जाम्पल के लिए मैं इस वर्कफ्लो को नाम देता हूँ Google Drive to Slack and then click करेंगे क्रिएट पे।
क्रिएट पे क्लिक करते ही अब हमें यहाँ दो टैब्स दिखाई दे रहे हैं, एक है ट्रिगर विंडो, दूसरी है एक्शन विंडो। तो आप सोच रहे होंगे ये ट्रिगर और एक्शन क्या है, तो मैं आपको बता दूं, ट्रिगर और एक्शन बेसिकली वो तो कॉन्सेप्ट्स है, वो तो प्रिंसिपल्स है जिस पे ये पूरा Automation काम करता है। जिसमें ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, यानी कि जब ऐसा हो, और एक्शन कहता है डू दिस, यानी कि ऐसा करे, जब ऐसा हो ऐसा करे। तो आज के हमारे इस वीडियो के यूज़ केस में जब भी हमारे Google Drive के फोल्डर में एक नई फाइल अपलोड हो तो ऑटोमेटिकली उस फाइल का लिंक हमारे Slack चैनल पे एज ए मैसेज सारे टीम मेंबर्स के साथ शेयर करें। तो सबसे पहले हम आते हैं अपने ट्रिगर विंडो पे और यहाँ चूज ऐप्स में सर्च करते हैं आज का हमारा पहला एप्लीकेशन जो है Google Drive. Google Drive and then ये हमसे पूछ रहा है ट्रिगर इवेंट। तो यहाँ ट्रिगर इवेंट में हमें कुछ ट्रिगर इवेंट दिखाई दे रहा है जिसमें से हम सिलेक्ट करेंगे new file in specific folder, क्योंकि हम चाहते हैं कि जब भी हमारे Google Drive के किसी स्पेसिफिक फोल्डर में एक न्यू फाइल ऐड हो तो उसका data Google Drive Pabbly Connect को सेंड करे। तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं कनेक्ट पे एंड देन कनेक्ट पे क्लिक करते ही Pabbly Connect हमसे कह रहा है अपना Google Drive अकाउंट कनेक्ट करने के लिए। तो यहाँ हम आते हैं, क्लिक करते हैं ऐड न्यू कनेक्शन पे एंड देन क्लिक करेंगे कनेक्ट विद Google Drive पे। कनेक्ट विद Google Drive पे क्लिक करते ही Pabbly Connect मुझसे कह रहा है अपना गूगल अकाउंट सिलेक्ट करने के लिए। तो यहाँ पे मैं बताता हूँ कि जो मेरी Google Drive है ये लिंक्ड है मेरे इस गूगल अकाउंट से जिसका नाम है आकाश भेलकर फाइव। तो यहाँ पे Pabbly Connect पे मैं सिलेक्ट करता हूँ वो same Google account, just a second, ये गूगल अकाउंट एंड देन नीचे स्क्रॉल करके क्लिक करता हूँ कंटिन्यू पे एंड दैट्स इट. कंटिन्यू पे क्लिक करते ही हमने सक्सेसफुली अपने Google Drive अकाउंट को Pabbly Connect के साथ कनेक्ट कर दिया है। यानी कि इस Automation को सेटअप करने का जो हमारा फर्स्ट स्टेप था, जो था Google Drive और Pabbly Connect, इन दोनों को आपस में कनेक्ट करने का, वो यहाँ पे हमने कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद हमें यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है फोल्डर का, जिस पे क्लिक करके ड्रॉप डाउन में हमें एक फोल्डर दिखाई दे रहा है फाइल्स फॉर Slack. तो यहाँ पे मैं बता दूँ आपको कि यहाँ पे हमें ये वही फोल्डर दिखाई दे रहा है जो हमारी Google Drive पे है। तो यहाँ पे मेरी Google Drive पे मैंने एक स्पेसिफिक फोल्डर बना रखा है उन फाइल्स के लिए जिन्हें मैं अपने Slack के चैनल पे एज अ मैसेज सेंड करना चाहता हूँ। सो यहाँ पे अब हमारे Google Drive पे हम एक न्यू फोल्डर क्रिएट करते हैं। मैं क्लिक करता हूँ न्यू बटन पे, क्लिक करता हूँ फोल्डर पे और देता हूँ इस फोल्डर को एक नाम। तो एग्जाम्पल के लिए मैं इस फोल्डर को नाम देता हूँ PDF files for Slack and then click करता हूँ क्रिएट पे। तो क्रिएट पे क्लिक करते ही PDF files for Slack ये फोल्डर मैंने अपनी Google Drive पे क्रिएट किया है। हम इसे ओपन करते हैं तो ये फोल्डर फिलहाल ब्लैंक है और हम चाहते हैं कि जब भी मैं इस स्पेसिफिक फोल्डर में अपनी Google Drive पे कोई नई फाइल ऐड करूँ तो इस फाइल का डेटा इस फोल्डर में ऐड हो रही नई फाइल का जो लिंक है, जो फाइल है, वो ऑटोमेटिकली हमारे Slack के चैनल पे शेयर हो जाए। तो अब हम आते हैं पहले Pabbly Connect में और यहाँ अपना Google Drive account Pabbly Connect में कनेक्ट करने के बाद हमें यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा था फोल्डर्स का। तो यहाँ पे फिलहाल हमें सिर्फ एक फोल्डर का ऑप्शन दिखाई दे रहा था जो था फाइल्स फॉर Slack. इसके बाद हम यहाँ पे क्लिक करते हैं रिफ्रेश पे और रिफ्रेश पर क्लिक करने के बाद हम देखेंगे कि अब हमें यहाँ पे दो फोल्डर्स दिखाई दे रहे हैं। पहला फोल्डर है फाइल्स फॉर स्लैक, जिसे हमने रियल टाइम एग्जांपल में यूज़ करके देखा, और दूसरा फोल्डर है पीडीएफ फाइल्स फॉर स्लैक, जो फोल्डर हमने अभी अभी अपने Google Drive पे क्रिएट किया था। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट करता हूँ उस फोल्डर को, PDF file for Slack, and then ये जो हमारा फोल्डर हमने अभी क्रिएट किया है, इस फोल्डर में हम एक टेस्ट फाइल, एक डेमो फाइल ऐड करेंगे ताकि उस नई ऐड हो रही फाइल का डेटा जो है हम Pabbly Connect में कलेक्ट कर सके। सो यहाँ पे मेरे पास एक फाइल है जो कि एक पीडीएफ फाइल है जिसका नाम है नितिन केमिस्ट्री असाइनमेंट। तो इस फाइल को मैं अपलोड करता हूँ अपने Google Drive पे स्पेसिफिक फोल्डर में जिसका नाम है पीडीएफ फाइल फॉर स्लैक। तो यहाँ पे हमने ये जो फाइल है ये हमने अपलोड कर ली है। इसके बाद हम आते हैं Pabbly Connect पे एंड then यहाँ पे क्लिक करते हैं save and send test request पे। Save and send test request पे क्लिक करते ही Pabbly Connect जो हमारा स्पेसिफिक फोल्डर है इसमें अपलोड हुई एकदम रिसेंट फाइल का जो डेटा है वो कलेक्ट कर लेगा, कैप्चर कर लेगा। और हम यहाँ रिस्पॉन्स रिसीव में नीचे देख सकते हैं कि यहाँ पे इसने कुछ रिस्पॉन्स, कुछ डेटा कैप्चर किया है, जिसमें हमें पता चल रहा है जिस फाइल का डेटा इसने कैप्चर किया है उस फाइल का टाइटल है Nitin chemistry assignment dot P D F, यानी कि एक पीडीएफ फाइल है और सेम फाइल का नेम जो हमने अभी अभी टेस्ट फाइल, डेमो फाइल अपने Google Drive के इस फोल्डर में, स्पेसिफिक फोल्डर में अपलोड की थी। तो यहाँ पे हम आएंगे एक बार Pabbly Connect पे, और Pabbly Connect में जो हमें ये रिस्पॉन्स मिला इस फाइल का, इसमें हमें उस नई ऐड हो रही फाइल का डेटा तो रिसीव हुआ है, साथ ही साथ हुई रिसीव हुई है उस फाइल की एक स्पेसिफिक आईडी। लेकिन हमारे पास यहाँ पे इस फाइल की जो शेयरेबल लिंक है जिसके थ्रू हम ये फाइल किसी भी यूजर्स का शेयर कर सके, वो शेयरेबल लिंक रिसीव नहीं हुई है। तो यहाँ पे इस फाइल की, इस न्यूली अपलोडेड फाइल की शेयरेबल लिंक रिसीव करने के लिए हम यहाँ स्क्रॉल करके नीचे आएंगे एक्शन विंडो पे और यहाँ चूज ऐप्स में फिर से सर्च करेंगे एक बार Google Drive, Google Drive and then हमें यहाँ पे ये पूछ रहा है एक्शन इवेंट। तो एक्शन इवेंट में हमें यहाँ कई सारे एक्शन इवेंट दिखाई दे रहे हैं, जिसमें से एक एक्शन इवेंट है शेयर फाइल विथ एनीवन। तो हम इस एक्शन इवेंट को सिलेक्ट करेंगे शेयर फाइल विथ एनीवन और क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद Pabbly Connect फिर से हमें कह रहा है अपना Google Drive अकाउंट कनेक्ट करने के लिए, लेकिन क्योंकि हमने पिछले स्टेप में अपना Google Drive account Pabbly Connect के साथ कनेक्ट किया था, तो इस बार मैं सिलेक्ट करता हूँ चूज एग्जिस्टिंग कनेक्शन में एंड then select connection में लेटेस्ट कनेक्शन सेलेक्ट करके क्लिक करता हूँ सेव पे एंड दैट्स इट. सेव पे क्लिक करते ही हमने यहाँ सक्सेसफुली अपना Google Drive अकाउंट फिर से Pabbly Connect के साथ कनेक्ट कर लिया है। इसके बाद ये हमसे पूछ रहा है फाइल आईडी। तो फाइल आईडी की जो वैल्यू है ये फिलहाल स्टैटिक है, इसे डायनामिक बनाने के लिए हम यहाँ जो मैपिंग बटन है इसे टर्न ऑन करते हैं एंड then जो हमें यहाँ पे फाइल आईडी बाय डिफॉल्ट दिख रही है इसे क्लियर करते हैं। तो जो Google Drive से न्यूली अपलोडेड फाइल का रिस्पॉन्स, जो डेटा हमें Pabbly Connect में कलेक्ट हुआ था हमारे ट्रिगर विंडो पे, वहाँ पे हमें रिसीव हुई थी उस रिस्पॉन्स में उस फाइल की एक आईडी। तो यहाँ से इस सेम आईडी को अब हम मैप करेंगे यहाँ नीचे इस फाइल आईडी की फील्ड पे। और ये मैपिंग का प्रोसेस बहुत सिंपल है। सिंपली हम इस फाइल आईडी के नीचे दिए गए इस फील्ड पे क्लिक करेंगे एंड then हमें जो नीचे ड्रॉप डाउन दिखाई दे रहा है इस ड्रॉप डाउन में से उस आईडी को सिलेक्ट कर लेंगे।
एंड then हम यहाँ क्लिक करेंगे save and send test request पे। तो save and send test request पे क्लिक करते ही हमें यहाँ पे एक रिस्पॉन्स रिसीव हो रहा है, जो हमें बता रहा है कि इस फाइल आईडी की जो फाइल शेयरिंग परमिशन है वो हमने चेंज कर दी है और यहाँ रिस्पॉन्स में हमें रिसीव हो रहा है इस फाइल का नेम और साथ ही साथ इस फाइल की एक वेब व्यू लिंक, यानी कि इस लिंक पे को ओपन करके कोई भी यूज़र, जिस यूज़र के पास ये लिंक है, वो यूज़र इस फाइल को ओपन कर सकता है। तो मैं करता हूँ इस लिंक को कॉपी एंड एक बार इस न्यू लिंक को, इस लिंक को एक न्यू टैब में ओपन करके देखता हूँ। और जी हाँ दोस्तों, ये वो सेम डॉक्यूमेंट है जो हमने अपने Google Drive पे अपलोड किया था, जिसका और इसी डॉक्यूमेंट का जो अपलोड का रिस्पॉन्स है, अपलोड होने का रिस्पॉन्स है, वो हमें Pabbly Connect में कलेक्ट हुआ था। तो यहाँ पे जो हमारे दो स्टेप्स है इस Automation को सेटअप करने के, जिसमें पहला था Google Drive और Pabbly Connect को कनेक्ट करना, और दूसरे स्टेप में हमने अपने Google Drive के उस स्पेसिफिक फोल्डर में, फोल्डर में एक टेस्ट फाइल अपलोड की ताकि उस नई ऐड हुई फाइल का डेटा है जो है हम Pabbly Connect में कलेक्ट कर सके। और साथ ही साथ हमने एक्शन विंडो में शेयर फाइल विद एनीवन ये सिलेक्ट करके, ये एक्शन इवेंट सिलेक्ट करके हमने रिसीव की उस फाइल की एक शेयरेबल लिंक। तो चलिए दोस्तों, अब हम आगे बढ़ते हैं अपने इस Automation के सेटअप करने की थर्ड और फाइनल स्टेप में, जिसमें इन सारे डेटा को अब हम सेंड करेंगे स्लैक को, ताकि हम अपने Google Drive के एक फोल्डर में अपलोड हुई फाइल्स को ऑटोमेटिकली अपने स्लैक के चैनल पे एज ए मैसेज शेयर कर सकें। तो स्क्रॉल करके मैं यहाँ नीचे आता हूँ और क्लिक करता हूँ इस ऐड एप्लीकेशन के बटन पे, एंड then choose apps में सर्च करता हूँ स्लैक। स्लैक इसके बाद ये हमसे पूछ रहा है एक्शन इवेंट। तो एक्शन इवेंट में हमें यहाँ कई सारे एक्शन इवेंट दिखाई देते हैं, जिसमें से एक एक्शन इवेंट है send channel message without image, क्योंकि जो मैसेज हम सेंड कर रहे हैं, जो फाइल्स हम शेयर कर रहे हैं, उसमें कोई इमेज इंक्लूड नहीं है। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट करता हूँ इस एक्शन इवेंट को एंड then click करता हूँ कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करते ही Pabbly Connect मुझसे कह रहा है मेरा स्लैक अकाउंट कनेक्ट करने के लिए। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ ऐड न्यू कनेक्शन पे एंड then click करूँगा कनेक्ट विद स्लैक पे। तो कनेक्ट विद स्लैक पे क्लिक करते ही ये हमसे एक ऑथेंटिकेशन मांग रहा है, जिसमें ये हमसे टोकन टाइप पूछ रहा है और नीचे हेल्प टेक्स्ट में हम पढ़ सकते हैं जो यहाँ पे लिखा है enter the token type as either user और bot, know more about Slack tokens here. तो ये हमसे पूछ रहा है कि हम ये जो टोकन टाइप एंटर कर रहे हैं ये एज अ यूजर कर रहे हैं या एज अ बॉट कर रहे हैं। तो आप इन दोनों में से कुछ भी चूज कर सकते हैं। फिलहाल के लिए मैं यूज़ करता हूँ बॉट और क्लिक करता हूँ सबमिट पे। तो सबमिट पे क्लिक करते ही, क्योंकि मैंने अपने ब्राउजर में अपने स्लैक अकाउंट पे ऑलरेडी लॉगिन कर रखा है, इसलिए Pabbly Connect ने ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लिया है वो सेम अकाउंट। तो यहाँ पे मैं स्क्रॉल करके क्लिक करता हूँ अलाउ पे।
एंड दैट्स इट. हमने यहाँ सक्सेसफुली अपना स्लैक अकाउंट Pabbly Connect के साथ कनेक्ट कर लिया है। इसके बाद हम यहाँ नीचे स्क्रॉल करके आते हैं तो हमें यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस दिखाई देते हैं, जिसमें से सबसे पहला ऑप्शन है चैनल का। तो चैनल में दोस्तों यहाँ पे हम नीचे ड्रॉप डाउन में वो सभी चैनल्स देख सकते हैं जो मेरे स्लैक अकाउंट पे क्रिएटेड है। तो यहाँ पे मैं आपको मेरे स्लैक अकाउंट पे दिखाता हूँ कि यहाँ पे मेरे पास ये कई सारे चैनल है और ये सेम चैनल्स की जो लिस्ट है हम यहाँ Pabbly Connect पे देख सकते हैं। और इन सभी में से जिस चैनल पे हम अपनी Google Drives की फाइल को शेयर करना चाहते थे वो मैंने यहाँ पे एक स्पेसिफिक चैनल क्रिएट कर रखा है और मैंने इस चैनल को नाम दिया है Google Drive फाइल्स। तो Pabbly Connect में इन सभी चैनल्स में से मैं उस स्पेसिफिक चैनल को सिलेक्ट कर लेता हूँ जिसमें मैं अपने Google Drive में अपलोड हो रही फाइल्स को शेयर करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास वो चैनल नेम जो है Google Drive फाइल्स। यहाँ पे मैंने Google Drive फाइल्स इस चैनल को क्रिएट किया है, इसे सिलेक्ट कर रहा हूँ। आप चाहे तो अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से अपने स्लैक अकाउंट पे कोई और चैनल भी क्रिएट कर सकते हैं या किसी एग्जिस्टिंग चैनल को भी Pabbly Connect में या नीचे चैनल्स के ड्रॉप डाउन में से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो अपना चैनल सिलेक्ट करने के बाद ये हमसे पूछ रहा है मैसेज टाइप, और मैसेज टाइप में हम यहाँ दो ऑप्शंस दिखाई देते हैं, एक है प्लेन टेक्स्ट, दूसरा है मार्कडाउन। तो यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे मार्कडाउन। इसके बाद ये हमसे पूछ रहा है मैसेज कि क्या मैसेज हम अपने स्लैक के इस चैनल पे सेंड करना चाहते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए मैं चाहता हूँ कि मैसेज जो है वो स्टार्ट हो new file in Google Drive, new file in Google Drive and then new file in Google Drive के बाद यहाँ पे ऐड हो जाए उस न्यूली अपलोडेड फाइल जो हमारे Google Drive के फोल्डर में जो न्यू फाइल अपलोड हुई है उसकी शेयरेबल लिंक। तो यहाँ पे एक्शन विंडो में शेयर फाइल विद एनीवन, ये जो हमने एक्शन इवेंट यूज़ किया था इसके रिस्पॉन्सेज में हमें रिसीव हुई थी हमारे फाइल की एक शेयरेबल लिंक जिसका लेबल था एक वेब व्यू लिंक। तो यहाँ से इस सेम लिंक को अब हम मैप करेंगे यहाँ पे नीचे स्लैक के इस मैसेज की फील्ड पे। तो यहाँ पे मैंने एग्जांपल के लिए एक सिंपल सा मैसेज लिया है new file in Google Drive and then इस new file in Google Drive इस मैसेज के बाद मैं मैप कर देता हूँ उस शेयरेबल लिंक को। तो यहाँ पे सिंपली मैं यहाँ पे इस फील्ड पे क्लिक करूँगा एंड देन नीचे मिला ड्रॉप डाउन में से शेयर फाइल विद एनीवन इस एक्शन इवेंट में से जो मैं रिस्पॉन्स रिसीव हुआ था वेब व्यू लिंक का, इस लिंक को मैं यहाँ पे मैप कर दूंगा। एंड एट लास्ट ये हमसे पूछ रहा है बॉट नेम और बॉट आइकन। तो बॉट नेम में मैं एग्जांपल के लिए कुछ भी नेम ले सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं एक नेम ले लेता हूँ Google Drive. ये मैंने एक एग्जांपल के लिए टेस्ट नेम दिया है अपने बॉट को। आप चाहे तो अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से ऑब्वियसली कुछ भी और नाम दे सकते हैं। और ये जो बॉट आइकन की फील्ड है इसे मैं फिलहाल के लिए ब्लैंक छोड़ता हूँ, इसे इग्नोर करता हूँ और क्लिक करता हूँ save and send test request पे। तो save and send test request पे क्लिक करते ही हमें यहाँ पे एक रिस्पॉन्स रिसीव होता है जो हमें एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स बता रहा है, जो हमें बता रहा है कि अभी-अभी हमारे स्लैक के चैनल पे हमने एक मैसेज शेयर किया है जिस मैसेज की जो बॉडी है वो है ये new file in drive and then हमारे पास है उस फाइल की लिंक।
तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं अपने स्लैक अकाउंट के उस चैनल पे जो चैनल हमने सेलेक्ट किया था Google Drive फाइल्स, एंड इस चैनल पे चल के देखते हैं कि क्या सच में हमें अपने स्लैक अकाउंट पे इस चैनल पे एक मैसेज रिसीव हुआ है उस सेम फाइल के साथ जो हमने अपने Google Drive के फोल्डर पे अपलोड की थी। तो चलिए हम आते हैं अपने स्लैक अकाउंट के उस चैनल पे। तो ये मेरा स्लैक अकाउंट, ये वो same channel Google Drive files, और जी हाँ, हम यहाँ देख सकते हैं कि अभी-अभी हमें यहाँ पे एक नया मैसेज रिसीव हुआ है जो कहता है new file in Google Drive, and then हमारे पास है एक फाइल की लिंक। हम इस लिंक को ओपन करके देखते हैं और हम देख सकते हैं कि यहाँ पे ये वो सेम फाइल है जो हमने अभी-अभी test file as a demo file हमारे Google Drive के एक स्पेसिफिक फोल्डर में अपलोड की थी। यानी कि ये जो पूरा हमने Automation सेटअप किया अभी-अभी, ये सक्सेसफुली काम कर रहा है। तो चलिए क्यों ना इसे हम एक बार फिर से टेस्ट करें। हम आते हैं अपने Google Drive पे एंड then अपने Google Drive के स्पेसिफिक फोल्डर पे, जो फोल्डर हमने सिलेक्ट किया था पीडीएफ फाइल्स इन स्लैक, इस फोल्डर में एक और फाइल अपलोड करते हैं एंड देखते हैं कि क्या ऑटोमेटिकली हमारे इस फोल्डर में ये फाइल अपलोड होते ही क्या ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम में इस फाइल की एक लिंक एक मैसेज के तौर पे हमारे स्लैक चैनल पे एज अ मैसेज शेयर होती है या नहीं। तो हम आते हैं अपने Google Drive पे और यहाँ अपलोड करते हैं एक फाइल। ओके, सो यहाँ पे मेरे पास एक फाइल है, एक पीडीएफ फाइल जिसका नाम है हैदर बायोलॉजी असाइनमेंट। मैं इस फाइल को अपलोड करता हूँ अपने Google Drive पे एंड दैट्स इट। यहाँ पे अभी-अभी हमने अपने Google Drive के स्पेसिफिक फोल्डर में जिसका नाम है पीडीएफ फाइल्स फॉर स्लैक, इस फोल्डर में एक पीडीएफ फाइल अपलोड की है। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं अपने स्लैक अकाउंट के उस चैनल पे जो चैनल हमने सेलेक्ट किया था एंड then उस चैनल पर चल के देखते हैं कि क्या अभी अभी जो रिसेंटली हमने फाइल अपलोड की है, इस फाइल अपलोडेड फाइल की एक लिंक एक मैसेज के साथ हमारे स्लैक चैनल पे शेयर होती है या नहीं। तो हम चलते हैं अपने स्लैक चैनल पे और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि अभी-अभी जो फाइल हमने अपने Google Drive के एक स्पेसिफिक फोल्डर में अपलोड की थी, ऑटोमेटिकली इस फाइल की लिंक हमारे स्लैक चैनल पे एज अ मैसेज शेयर हो गई है। और हम इस लिंक को एक बार ओपन करके देखते हैं तो यहाँ पे ये वो सेम फाइल है जो हमने अपने Google Drive पे अपलोड की थी। हम Google Drive की फाइल को भी ओपन करके देखते हैं, बायोडाइवर्सिटी एंड कंजर्वेशन। तो ये सेम फाइल जो हमने अपने Google Drive पे अपलोड की, ये ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम पे हमारे स्लैक चैनल पे as a new message share हो गई है। यानी कि दोस्तों, इस वीडियो में हमने जो Automation सेटअप करना सीखा, ये हमने देखा कि ये सक्सेसफुली काम कर रहा है, जिसकी हेल्प से हम अपनी Google Drive में अपलोड हो रही नई फाइल्स को ऑटोमेटिकली अपने स्लैक चैनल पे अपने टीम मेंबर्स के साथ शेयर कर सकते हैं, वो भी एकदम रियल टाइम पे। तो एक बार हम आते हैं Pabbly Connect पे एंड then इस पूरे वर्कफ्लो को मिनिमाइज करके समझते हैं कि हमने एक बार ब्रीफ में समझते हैं कि हमने ये पूरा Automation कैसे सेटअप किया। तो सबसे पहले हम आए Pabbly Connect में और Pabbly Connect में आने के बाद हमने अपने Google Drive account Pabbly Connect के साथ कनेक्ट किया। इसके बाद हमने अपने Google Drive में जो हमारा स्पेसिफिक फोल्डर था, जिस फोल्डर की फाइल्स को हम स्लैक में शेयर करना चाहते हैं, अपने स्लैक चैनल में शेयर करना चाहते हैं, उस फोल्डर में एक टेस्ट फाइल, एक डेमो फाइल अपलोड की, ताकि उस नई ऐड हो रही फाइल का जो डेटा है उसे हम Pabbly Connect में कलेक्ट कर सकें।
उसके बाद हमने अब एक्शन विंडो में फिर से सिलेक्ट किया Google Drive और एक्शन इवेंट सिलेक्ट किया share a file with anyone, ताकि हम न्यूली अपलोडेड फाइल की एक शेयरेबल लिंक कलेक्ट कर सकें। एंड then इस पूरे डेटा को हमने सेंड किया स्लैक को, ताकि हम अपने स्लैक चैनल पे एक मैसेज शेयर कर सके, एक उस फाइल के लिंक शेयर कर सके जो हमने अभी-अभी अपनी Google Drive पे अपलोड की है। तो सिर्फ यही एप्लीकेशंस नहीं दोस्तों, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को एक दूसरे के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं और अपने बिजनेस को ऑटोमेट कर सकते हैं। और हाँ, एक और ज़रूरी बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी जिस पे क्लिक करके आप इस सेम वर्कफ्लो को अपने Pabbly Connect अकाउंट में क्लोन कर सकते हैं और इसे फ्री में यूज़ कर सकते हैं।
किसी भी तरीके के हेल्प या फीडबैक के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं admin at the rate Pabbly dot com पर या अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं इस लिंक पर। अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, ऐसी कुछ Automation और इंटीग्रेशन से रिलेटेड ऑसम वीडियोस के लिए Pabbly Hindi को सब्सक्राइब करें। तो आज की इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू।